हल्दी घाटी में समर लड़ो वो चेतक रोय सिवारी कटे। मायड़ थारो वो पूत कठे, वो एक लिंग दीवान कठे, वो महाराणा प्रताप कठे।
महाराणा प्रताप कठे, वो महाराणा प्रताप कठे।
निवेदन चाहूंगा मीठी मीठी ताली सभी लोग। कवि माधव गर्ग बहुत सुंदर बात लिखी राजस्थान रे सूरवीरती। भाव सलीम बाबू। मैं बाचो है इतिहासा में, मैं बाचो है इतिहासा में, मायड़ थे एड़ा पूत जना।
मायड़ थे एड़ा पूत जण्या, मायड़ थे एड़ा पूत जण्या।
धन पान लजायो नी थारो, धन पान लजायो नी थारो, वीरा में वे सिरदार बना।
वे रणधीर रा सिरदार बण्या, वे रणधीर रा सिरदार बण्या।
बेरिया रे मन सू बाठीला हो, बेरिया रे मन सू बाठीला, सारा पड़ गया उन रे आगे। वो झुक्यो नहीं नर ना हरियो, अकबर री सेना रे आगे।
अकबर री सेना रे आगे, अकबर री सेना रे आगे।
हिंदवा सूरज में वाड़ रतन, हिंदवा सूरज में वाड़ रतन, वो महाराणा प्रताप कठे।
मायड़ थारो वो पूत कठे, वो एक लिंग दीवान कठे, वो महाराणा प्रताप कठे, वो महाराणा प्रताप कठे।
और देखिए जितने भी भक्त विराजमान हैं, मेरे लिए कुछ बोलो नहीं बोलो कोई जरूरी नहीं है, लेकिन देश के लिए सबको बोलना जरूरी है, क्योंकि देश रहेगा तो धर्म रहेगा, देश रहेगा तो धर्म रहेगा, और धर्म रहेगा तो मंदिर भी रहेंगे, और मंदिर रहेंगे तो घर भी रहेंगे। लेकिन सबसे पहले जरूरी क्या है? देश। तो एक बार निवेदन कर रहा हूं, जितने भी देशभक्त लोग विराजमान हैं, शूरवीरों से मेरा निवेदन है, और जिनको देशभक्ति से प्रेम नहीं उनसे मेरा कोई निवेदन नहीं है।
अरे हो जाओ तैयार साथियों, हो जाओ तैयार,
हो जाओ तैयार साथियों, हो जाओ तैयार।
अरे हो जाओ तैयार साथियों, हो जाओ तैयार,
हो जाओ तैयार साथियों, हो जाओ तैयार।
अर्पित कर लो तन मन धन, मांग रहा बलिदान वतन।
अर्पित कर दो तन मन धन, मांग रहा बलिदान वतन।
अगर देश के, अगर देश के, अगर देश के कामन आए, अगर देश के कामन आए, तो जीवन बेकार, तो जीवन बेकार साथियों, हो जाओ तैयार।
हो जाओ तैयार भाइयों, हो जाओ तैयार।
बहुत अच्छे, बोले भारत माता की जय। और देखिए अंतिम पंक्ति प्रस्तुत कर रहा हूं वीर रस की। अरे आज देश री सीमा पर, अरे आज डोकलाम सीमा पर संकट रा बादल मंडराया।
संकट रा बादल मंडराया, संकट रा बादल मंडराया।
और देखिए दुनिया में चाइना, चीन, जिसको आज पूरी दुनिया अच्छे दर्जे से जानती है, लेकिन वो एक गरीब देश हुआ करता था, क्योंकि जनसंख्या के मामले में सबसे आगे चाइना, और वो एक गरीब देश था, लेकिन उसको सबसे ज्यादा धनवान किसने बनाया? इंडिया ने, भारत ने बनाया है। तो अब वो आप भारत के सामने आंखें दिखाने लगा है।